Hello India, welcome to Indian AI production. आज के इस वीडियो में हम विद इन सेवन मिनट के अंदर लाइव ह्यूमन बॉडी को डिटेक्ट करेंगे। जो भी आपका लाइव स्ट्रीम कैमरा होगा, मतलब जो भी आपका कैमरा आपने सेट किया होगा कोई इक्विपमेंट के साथ, और आपको वीडियो में ह्यूमन बॉडी को डिटेक्ट करना है, तो उस बॉडी को हम लाइव किस तरीके से डिटेक्ट करेंगे इसके बारे में हम आज के इस स्टूडियो में पूरा डिटेल में स्टडी करेंगे। इसी के साथ आपके पास कोई वीडियो होगा, उस वीडियो में आपको ह्यूमन बॉडी को डिटेक्ट करना है लाइव, तो उसको भी हम किस तरीके से डिटेक्ट करेंगे इसके बारे में भी हम आज के स्टूडियो में पूरा प्रैक्टिकली स्टडी करेंगे। लाइव ह्यूमन बॉडी डिटेक्शन इस प्रोजेक्ट को आपको करना है तो आपके सिस्टम में पाइथन की कोई भी आईडी होनी चाहिए, जैसे कि जुपिटर, स्पाइडर, नोटबुक, कोई भी पाइथन आईडी होनी चाहिए। और इसको किस तरीके से इंस्टॉल करना है आपको नहीं आता है तो मैं आपको आई कार्ड में लिंक दे दूंगा, वहां से आप एनाकोंडा नेविगेटर को डाउनलोड करके इस काम को अंजाम दे सकते हो। उसके बाद आपके सिस्टम में OpenCV Python की ये लाइब्रेरी होनी चाहिए और इस लाइब्रेरी को भी किस तरीके से इंस्टॉल करना है उसके बारे में भी हमने स्पेशल tutorial बनाया है, उस tutorial को भी फॉलो करके आप पाइथन की OpenCV लाइब्रेरी को इंस्टॉल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं यही एज्यूम कर रहा हूँ कि आपके सिस्टम में पाइथन आईडी है और उसी के साथ आपके सिस्टम में OpenCV लाइब्रेरी इंस्टॉल है। तो चलो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम जुपिटर ये पाइथन आईडी का इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेंगे। तो चलो आपको क्या करना है, सबसे पहले जुपिटर नोटबुक के ऊपर क्लिक करना है या आप कोई भी पाइथन की आईडी ओपन कर सकते हो। जैसे आपका जुपिटर नोटबुक ओपन हो जाएगा तो आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको न्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। न्यू बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद पाइथन थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप न्यू फाइल क्रिएट करते हैं उसके बाद आपको इस तरीके से इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पे इस सेल में आपको कोडिंग स्टार्ट करना है। अब इसको मैं मैक्सिमाइज करता हूँ। ओके, तो आपको जुपिटर नोटबुक में कोडिंग स्टार्ट करना है तो आपको इस सेल में कोडिंग लिखना पड़ेगा। जो भी आपको कोड है यहाँ पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे भी हमारा ये कोड है और सबसे पहले अभी हमारा जो प्रोजेक्ट है उसको हमें कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे हम OpenCV लाइब्रेरी का इस्तेमाल करेंगे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले OpenCV को हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा। OpenCV को इंपोर्ट करने के लिए हमें यहाँ पे लिखना पड़ता है import keyword then space then enter C V two. Okay, उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे पास एक प्री ट्रेन मॉडल है, उस मॉडल का हम इस्तेमाल करेंगे और उस मॉडल का नाम है haar cascade underscore full body dot X M L. तो ये जो मॉडल है, ये मॉडल क्या करेगा, ये ऑलरेडी लर्न हो चुका है और इस मॉडल का इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास लाइव स्ट्रीम वीडियो है या हमारे पास कोई अवेलेबल वीडियो है, उस वीडियो में से हम क्या करेंगे, ह्यूमन बॉडी को डिटेक्ट करेंगे। तो ये जो फाइल है, इस फाइल को आपको पहले डाउनलोड करना पड़ेगा और इस फाइल को डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक मिल जाएंगी, वहां पर जाकर आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हो। हमें सबसे पहले लिखना है C V two dot cascade classifier, cascade का सी एंड क्लासिफायर का सी दोनों कैपिटल होना जरूरी है। और उसके बाद हमें डबल कोटेशन के अंदर ये हमारा क्लासिफायर का नाम देना है। तो जहां पर भी आपका क्लासिफायर होगा वहां पर उस क्लासिफायर का आपको यहाँ पे नाम देना पड़ेगा, या आपकी जो जुपिटर फाइल होंगी, जो भी आपकी पाइथन फाइल होंगी, जिस फोल्डर में होंगी उस फोल्डर में भी आप इस मॉडल को रख दोगे। तो आपको क्या करना है, जस्ट आपके मॉडल का यहाँ पे नाम देना है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा मॉडल यहाँ पे लोड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है फेस कैस्केड, तो यहाँ पे मैं जस्ट ले रहा हूँ बॉडी कैस्केड।
राइट। और उसके बाद हमें क्या करना है, हमें अभी वीडियो लेना है। क्या करना है, हमें वीडियो लेना है। तो उसके लिए अभी हम क्या करेंगे, C V T dot video capture, मतलब इसे क्या करेंगे, हम वीडियो को कैप्चर करेंगे। वीडियो का वी एंड कैप्चर का सी, दोनों कैपिटल होना जरूरी है। नेक्स्ट, अभी आपको वीडियो लेना है, राइट, वीडियो आपके लोकल सिस्टम से लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लेना पड़ेगा जीरो, और आपके सिस्टम को कोई एक्सटर्नल कैमरा कनेक्ट होगा तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा वन। और आपको कोई वीडियो लेना है और उस वीडियो में से आपको बॉडी को डिटेक्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस जगह पे आपको आपके सिस्टम में जहां पर भी वीडियो है उस वीडियो को आपको यहाँ पे पाथ देना पड़ेगा। तो आप क्या कर सकते हो, थ्री तरीके से वीडियो को कैप्चर कर सकते हो। तो यहाँ पे अभी हमारा वीडियो कैप्चर हो जाएगा इस वेरिएबल का इस्तेमाल करके। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एक वाइल लूप क्रिएट करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो वीडियो स्ट्रीम है, राइट, जहाँ से हम वीडियो को कैप्चर कर रहे हैं उस वीडियो में से हम क्या करेंगे, फ्रेम को कैप्चर करेंगे, मतलब फ्रेम को हम रीड करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा है कैप डॉट रीड, इससे क्या होगा, हमें सिंगल फ्रेम मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें एक दो वैल्यू मिलेंगी, एक है रिस्पॉन्स, यहाँ पे हमें बुलियन वैल्यू मिलेंगी, मतलब हमारा जो वीडियो स्ट्रीम है वहां से हमें फ्रेम मिल रहे हैं तो यहाँ पे हमें वैल्यू मिलेंगे ट्रू, नहीं तो हमें फॉल्स मिलेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हमें क्या मिलेंगे, जो भी हमारा वीडियो कैप्चर किया है वहां से हमें क्या मिलेगा, फ्रेम मिलेंगे, मतलब एक इमेज मिलेंगी। तो इस तरीके से अभी हमारे पास फर्स्ट लूप जब हम एग्जीक्यूट करेंगे तो हमें एक इमेज मिलेंगी। नेक्स्ट यहाँ पे मान लो हमारे पास कोई इमेज नहीं मिलती तो यहाँ पे हमने जस्ट इफ कंडीशन लगा दी है, हमारा रिस्पॉन्स फॉल्स रहेगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इस वाइल लूप को ब्रेक कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे भी हम कंसिडर कर रहे हैं कि अभी हमारे पास इमेज आ रही है। अब हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास इमेज मिलेंगी वो कलर इमेज रहेंगे, उसको हमें ग्रेस कलर में हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने लिखा C V T dot C V T colour, और कलर का सी कैपिटल होना जरूरी है। नेक्स्ट अभी हम क्या करेंगे, हमें इसको पहले एक इमेज देनी पड़ेगी जो हमें यहाँ से कलर इमेज मिल रही थी। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, जो भी हमें इमेज मिलेंगी उसको हम B G R blue green grey इस कलर फॉर्मेट में से हम कन्वर्ट करेंगे उसको ग्रेस कलर में, राइट। तो अभी हमारी इमेज इस वेरिएबल में स्टोर हो जाएंगे। नेक्स्ट अभी हम क्या करेंगे, हमारा जो Classifier है, राइट, ये जो हमने यहाँ पे Classifier लोड किया है उस Classifier को हम क्या करेंगे, वो इमेज दे देंगे। तो जैसे कि यहाँ पे हमारा Classifier है फेस, यहाँ पे लिखेंगे हम body, right, body underscore cascade dot detect multi scale, M capital and S capital होना जरूरी है। और इस Classifier को हम क्या करेंगे, जो हमारी ग्रे स्केल इमेज है वो हम देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास दो पैरामीटर है। फर्स्ट पैरामीटर है स्केल, तो जो भी हमारे पास इमेज मिलेंगी उसको स्केल किया जाएगा। और उसके बाद जो सेकंड पैरामीटर ये है मिनी नेबर्स, तो हमारे जो इमेज रहेंगी उसमें से हमारे इमेज में जो बॉडी को डिटेक्ट करना है उसको नज़दीकी डिटेक्ट करना है, तो यहाँ पे हम वैल्यू लेंगे वन, और हमें थोड़ा दूर बॉडी को डिटेक्ट करना है हमारी सिंगल इमेज में, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे बड़ी वैल्यू लेंगे। तो ये जो दोनों वैल्यू है इसको आपको ट्यून करना पड़ेगा, जो भी आपका वीडियो है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे ट्यून करना पड़ता है। उसके बाद हमें वैल्यू मिलेंगे कि जो भी हमारे पास इमेज थी उस इमेज में कितनी बॉडी प्रेजेंट है, तो उस बॉडी की यहाँ पे फेसेस इस वेरिएबल में वैल्यू मिल जाएंगे। नेक्स्ट अभी हमें क्या करना है, जो भी हमारे पास बॉडी मिलेंगी उस बॉडी के हमें कौन से लोकेशन पे बॉडी अवेलेबल है, तो हमें यहाँ पे रेक्टेंगल की इंफॉर्मेशन मिलती है। तो उस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, हमारा जो इमेज है उस इमेज में हम रेक्टेंगल को ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हमने जस्ट एक फॉर लूप लगाया है और फेसेस में हमें फोर वैल्यू मिलेंगे, एक है एक्स वाई मतलब एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू, वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू और उसके बाद विड्थ एंड हाइट, हर एक बॉडी की यहाँ पे हमारे पास इंफॉर्मेशन मिलेंगी। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे सी टू डॉट रेक्टेंगल, क्योंकि हमें रेक्टेंगल को ड्रॉ करना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ओरिजिनल कलर इमेज है उसको लेंगे और उसके ऊपर हम एक्स कॉमा वाई मतलब हमारे पास जो रेक्टेंगल को ड्रॉ करना है तो रेक्टेंगल के फोर पॉइंट्स रहते हैं, लेकिन हमें डायगोनल के दोनों पॉइंट मिल जाएंगे तो हम क्या कर सकते हैं, रेक्टेंगल को बड़ी आराम से हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, जो डायगोनल है, डायगोनल का फर्स्ट हमें पॉइंट मिल गया एक्स कॉमा वाई, उसके बाद डायगोनल का सेकंड पॉइंट मिल गया X plus width comma Y plus width. तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, रेक्टेंगल को ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट हमें रेक्टेंगल को कलर देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने वैल्यू लिया zero zero two five five, मतलब फर्स्ट वैल्यू है ब्लू, सेकंड वैल्यू है ग्रीन, थर्ड वैल्यू है रेड। हमें जिस भी कलर का रेक्टेंगल चाहिए तो उस कलर का हमें यहाँ पे कोड देना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे हमने वैल्यू लिया टू, टू का मतलब क्या होता है कि जो भी हमारा रेक्टेंगल है उसकी विड्थ कितनी चाहिए, राइट। तो यहाँ पे हमने ली वैल्यू टू। तो इस तरीके से क्या होगा कि हमारे इमेज में जितने भी बॉडी प्रेजेंट है उस बॉडी के ऊपर रेक्टेंगल ड्रॉ हो जाएगा। और उसके बाद हमें उस इमेज को शो करना है। तो यहाँ पे हमने लिखा C two dot image show I M G. तो जो भी हमें विंडो है उस विंडो का हमें जो नाम लिखना है यहाँ पे हमने नाम दे दिया है, यहाँ पे आप कोई भी नाम दे सकते हो। और उसके बाद हमारे पास कलर इमेज है उसको हमें शो करना है। तो यहाँ पे हमने लिया कलर इमेज, राइट। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, हम इमेज को शो करते रहेंगे कंटिन्यूअसली। तो हमें ऐसा लगेगा कि भाई हमारा जो वीडियो है उस वीडियो को हम प्ले कर रहे हैं और उसमें जो भी बॉडी है उस बॉडी को हम रेक्टेंगल से डिटेक्ट कर रहे हैं, राइट। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक कंडीशन लिखेंगे if C two dot wait equals to one, मतलब यहाँ पे क्या है, वन मिली सेकंड के लिए हम इंतजार करेंगे। आप उस जो विंडो है, जो लाइव स्ट्रीम है उसको आप क्लोज करना चाहते हो तो आप क्यू बटन को प्रेस करके यहाँ से आप क्लोज कर सकते हो। जैसे आपने क्यू बटन प्रेस कर दिया तो आपका वीडियो स्ट्रीम क्लोज हो जाएगा, राइट। और उसके बाद जो भी हमारा कैमरा उसको रिलीज किया जाएगा और जितने भी विंडोज है उसको हम डिस्ट्रॉय कर लेंगे, तो राइट। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो हमारा यहाँ पे वीडियो है, इस वीडियो में हम जो भी बॉडी प्रेजेंट है उस बॉडी को डिटेक्ट करेंगे। आप यहाँ पे ये फोल्डर देख सकते हो, इस फोल्डर में हमारे पास वीडियो है, आप इसको देख सकते हो प्ले करके। तो इस वीडियो को आप देख सकते हो, इस वीडियो में अभी भी कोई भी रेक्टेंगल को ड्रॉ नहीं किया गया है, ये हमें रॉ वीडियो है और ये वीडियो का इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, हम इसमें बॉडी को डिटेक्ट करेंगे। तो चलो इस वीडियो को मैं पॉज करता हूँ और हमारे इस प्रोग्राम को अभी मैं एग्जीक्यूट करता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारे इस वीडियो में ढेर सारी बॉडी को डिटेक्ट किया जा रहा है, मैक्सिमम बॉडी को डिटेक्ट किया जा रहा है। हालांकि हमारा जो मॉडल है यहाँ पे जहाँ पे बॉडी है लेकिन वहाँ पे बॉडी प्रेडिक्ट नहीं कर रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको ये जो वैल्यू है राइट, ये मिनी स्केल वैल्यू और उसके बाद मिनी नेबर वैल्यू, इस वैल्यू को आपको ट्यून करना पड़ेगा। उसके हिसाब से आपका जो भी वीडियो रहेगा, जो भी लाइव स्ट्रीम वीडियो रहेगा, उसमें बॉडी को डिटेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे मैं स्केल वैल्यू ले रहा हूँ वन पॉइंट टू है, तो यहाँ पे मैं ले रहा हूँ वन पॉइंट सेवन। उसके बाद मैं एग्जीक्यूट करता हूँ।
तो देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारे वीडियो में कम से कम बॉडी को डिटेक्ट किया जा रहा है, लेकिन आप उसको ज़्यादा बॉडी डिटेक्ट करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जस्ट मैं अभी विंडो को क्लोज करने के लिए क्यू ले रहा हूँ, क्यू बटन को प्रेस कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हम यहाँ पे क्या करेंगे 1.1 लेंगे और उसके बाद फिर से एग्जीक्यूट करेंगे। तो देख सकते हो अभी यहाँ पे हमारे वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा बॉडी को डिटेक्ट किया जा रहा है। तो इस वैल्यू को आपको ट्यून करना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपके वीडियो में या कोई लाइव स्ट्रीम में बॉडी को डिटेक्ट किया जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं क्यू बटन को प्रेस करता हूँ और इस विंडो को क्लोज करता हूँ। और इसी तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट वीडियो को देना चाहते हो तो यहाँ पे मैं अभी क्या करूँगा, अभी हम क्या करेंगे, हम दूसरा वीडियो देंगे। यहाँ पे मैं इस वीडियो को दे रहा हूँ, तो इस वीडियो को मैं पाथ को कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं मिनी स्केल की वैल्यू यहाँ पे दे रहा हूँ 1, राइट। और उसके बाद मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ। तो देख सकते हो अभी हमारे पास इस वीडियो है और इस वीडियो में बॉडी को लाइव डिटेक्ट किया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, हालांकि यहाँ पे ढेर सारी बॉडीज है जिसको हमारा मॉडल सही तरीके से प्रेडिक्ट नहीं कर रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो वैल्यू है, जो स्केल वैल्यू है, इस वैल्यू को आपको थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, तभी आपको सही तरीके से रिजल्ट मिलेगा। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आप जो वीडियो देंगे उस वीडियो की क्वालिटी बहुत ज़्यादा होगी तो हमें जो एक्यूरेसी मिलेंगी बहुत कम मिलेंगी। तो आपको क्या करना है, आपका जो भी वीडियो है उसकी जो क्वालिटी है उसको उसको आपको रिड्यूस करना पड़ेगा ताकि आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिल सके। तो चलो इस प्रोजेक्ट को हम यहाँ पे एंड करते हैं और आपको इस प्रोजेक्ट को डाउनलोड करना है, मतलब इसका आपको सोर्स कोड चाहिए, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक मिल जाएंगी, वहां से आप इस प्रोजेक्ट के सोर्स कोड को डाउनलोड कर सकते हो। और इसी तरीके के इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट को आपको देखना है, आपको लर्न करना है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और आपको हमारे प्रोजेक्ट अच्छे लगते होंगे तो आप उसको लाइक भी कर सकते हो। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट प्रोजेक्ट में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।